दोस्तों, Bihar deled spot admission के लिए दोबारा से आप सभी का जो आवेदन प्रक्रिया है शुरू किए गए हैं। आपको बता दें, जो भी अभ्यर्थी ने अगर बिहार डीएलएड का एग्जाम दिया था 2023 से 25 सत्र वाला, उन तमाम कैंडिडेट के लिए काफ़ी सुनहरा मौका है अगर अभी तक आपका नामांकन नहीं हुआ है। पूरी जानकारी समझेंगे कि इसमें कौन कैंडिडेट भाग ले सकते हैं, कैसे आपकी नामांकन प्रक्रिया होगी और कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। उन तमाम जानकारी को मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूं, जिससे आपको पूरी जानकारी क्लियर रूप से समझ में आ पाए। इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए हमने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक उपलब्ध करा दिया है। डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पर आएंगे, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट हम समझते हैं, तो इसके लिए देखिए समिति के द्वारा जो सीटों की विवरण है वो 3 जनवरी 2024 को ही अपलोड कर दिए गए हैं और आप सभी का जो स्पोर्ट एडमिशन की जो प्रक्रिया है वो 4 जनवरी 2024 से शुरू कर दिए गए हैं। 8 जनवरी 2024 तक आपकी यह आवेदन प्रक्रिया चलेगी। इसमें कौन कैंडिडेट भाग ले सकते हैं तो उसकी जानकारी समझिए। सबसे पहला वैसे विद्यार्थी जिन्होंने पूर्व में काउंसलिंग किया था, जिनका प्रथम, द्वितीय, तृतीय किसी में भी नाम नहीं आया था और अभी तक उनका नामांकन नहीं हुआ है, वो कैंडिडेट भाग ले सकते हैं। और वैसे विद्यार्थी भी होंगे जिन्होंने ऑनलाइन अप्लाई किया था और इनका एंट्रेंस दिया था लेकिन काउंसलिंग नहीं किया था, उन कैंडिडेट को भी यहाँ पर बताया गया है कि नए अभ्यर्थी अथवा जिनके द्वारा पूर्व में ऑनलाइन आवेदन पत्र यानी जो भरे गए थे तथा शुल्क जमा नहीं हुआ था, मतलब कि आपने फॉर्म को भरा था और जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो अगर आपने पूरा किया था लेकिन आपने शुल्क जमा नहीं किया था या आपने काउंसलिंग करना भी भूल गया था, तो भी आप काउंसलिंग कर कर ये डेट आप देख रहे हैं, इसी डेट में काउंसलिंग और स्पोर्ट एडमिशन चलेगी, तो इसी डेट में आपको कर लेना है। उसकी जानकारी मैं अभी आपको बता भी दूंगा कि कैसे करना है। बाकी देखिए इसमें होता यह है कि सबसे पहला काम करना होगा कि जिन अभ्यर्थी ने काउंसलिंग किया होगा तो काउंसलिंग वाला आपके पास प्रिंट आउट होगा। इसके अलावा जब आप पोर्टल पर लॉगिन करेंगे तो आपको एक सीएफ डाउनलोड होगा। ये अगर डाउनलोड होता है तो ठीक है, नहीं होता है फिर भी आप कॉलेज में जाएंगे, कॉलेज आपको एक फॉर्म उपलब्ध कराएगी, उस फॉर्म को भरकर आप दे दीजिएगा। इसके अलावा आपका जो स्कोर कार्ड है, काउंसलिंग का जो पीडीएफ है, प्रिंट आउट है, वो रखिएगा। जो अगर मान लीजिए जिनके पास स्कोर कार्ड नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं, काउंसलिंग वाला पीडीएफ होना जरूरी है। और इसके अलावे आपके पास 10वीं 12वीं का जो अंक प्रमाण पत्र है वो होनी चाहिए, जाति आवासीय आय, ये सब जो भी सर्टिफिकेट आपके पास है वो सभी रख लीजिएगा ताकि आपको कॉलेज से वापस नहीं आना पड़े। तो इतना समझ लीजिए। अब आप सभी कैंडिडेट को जो भी डॉक्यूमेंट हमने बताया उस डॉक्यूमेंट को ले जाकर अपने कॉलेज में जमा कर देना है, जिस कॉलेज में जो भी सीटें खाली है उस पर आप नामांकन लेना चाहते हैं। तो अब इसकी जानकारी कैसे देखेंगे तो बिहार डीएलएड के ही वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए vacant seat for spot round, जो द्वितीय स्पोर्ट राउंड चल रहा है उसके लिए यहाँ पर लिंक दे दिए गए हैं। इसमें पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। जैसे यहाँ पर कॉलेज का कोड मिलेगा, किस डिस्ट्रिक्ट का कॉलेज है और कितने सीटें वैकेंट है, वो जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसी अनुसार अररिया में एक सीटें बची हुई है, किशनगंज में सत्ताईस सीटें बची हुई है और जहां नहीं बचा है वहां जीरो देखने को मिलेगा। तो जो भी कॉलेज में सीटें बची है, जो आपके इर्द गिर्द के कॉलेज है जहां आप नामांकन लेना चाहते हैं, तो वहां पर उस जो डॉक्यूमेंट हमने आपको बताया, जैसे आपकी जो काउंसलिंग वाला पीडीएफ हो गया, आपके दसवीं बारहवीं का अंक प्रमाण पत्र हो गया, आपके पास अगर स्कोर कार्ड है तो ये हो गया, ये सभी डॉक्यूमेंट को आपको तैयार कर कर लेकर जाना है, कॉलेज में आपको जमा कर देना है। इतना काम आपको कब से कब तक करना है तो इसका डेट याद रखिएगा, चार तारीख से स्टार्ट है, आठ जनवरी तक ये चलने वाला है। जो बच्चे अगर पूर्व में काउंसलिंग नहीं किए तो वो कैसे कर पाएंगे? तो काउंसलिंग करना बेहद आसान है, आपको कुछ झमेला नहीं है। आप अपना roll number, date of birth डालकर सबमिट करेंगे, आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद जो पीडीएफ डाउनलोड होगा उसको आपको डाउनलोड कर लेना है और बाकी सभी डॉक्यूमेंट को आपको रख लेना है, तो वही आपका काउंसलिंग पीडीएफ हो जाएगा। अब जैसे ही आप कॉलेज में जमा कर देते हैं तो मेधा सूची जो है कॉलेज अपने स्तर से प्रकाशित करेगी। कॉलेज अपने सूचना पथ पर, इसके लिए कोई भी इनके वेबसाइट पर लिस्ट नहीं आएगा स्पॉट एडमिशन वाला, ये कॉलेज के सूचना पथ पर जहां भी आप फॉर्म को जमा करेंगे वहां जाकर देखना होगा कि आपका मेरिट में नाम आई है या नहीं। उसमें अगर नाम आया है, अगर कोई भी आपको आपत्ति करना है तो आपत्ति कर सकते हैं। नौ से दस तारीख तक ये लिस्ट आएगी और उसमें सुधार होगा। फिर जो आपकी अंतिम मेधा सूची है, जो आपकी फाइनल मेरिट होगी, वो आपका जारी कर दिया जाएगा। कब? तो वो बारह जनवरी दो हज़ार चौबीस को जारी किया जाएगा और आपका जो नामांकन है पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस तक ये चलेगी। तो ये आपने क्लियर रूप से समझ गया होगा। तो इस प्रकार आपकी नामांकन प्रक्रिया हो रही है। तो आप जितना जल्दी हो सके कॉलेज में जाकर ये सभी प्रक्रिया को पूरा करा लीजिए। डॉक्यूमेंट एक बार फिर से समझ लीजिए, आपको जो सी एफ मिलेगा वो होना चाहिए, जो आपने काउंसलिंग किया होगा वो आपके पास होगा, आधार कार्ड होगा, फोटो होगा, दसवीं बारहवीं का अंक प्रमाण पत्र होगा और जाति प्रमाण पत्र है तो लगा लीजिए, ये बेस्ट होगा आपके लिए। और भी जो डॉक्यूमेंट आपको लगता है लग सकता है उसको लेकर आप कॉलेज में पहुंच जाइए और जमा कर दीजिए। फिर मेरिट लिस्ट चेक करने आपको कॉलेज में ही जाना होगा। इस प्रकार आपके द्वितीय चांस भी आपको दिए गए हैं बिहार बोर्ड के द्वारा आप सभी के स्पॉट एडमिशन को लेकर, जिसके बारे में पूरी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में बताया। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।